भूकम के लिहासे उत्राखन पेहत समिधन शिल है, राजे को भूकम के दिर्ष्टी से जोन 4 और 5 में रखा गया है। हाल ही में राजदानी देरदुन समेथ आसपास के इलाकों में हलके भूकम के जटकों ने लोगों के चिंता बढ़ा दी है। लंबे समय से हिमाले राजे में कोई बड़ा भूकम नहीं आया है, हाला कि कई बार हलके जटके मैसूस किये गए, जिसको लेकर भूव वैग्यानिकों के माते पर भी शिकन दिखाई दे रही है। ऐसे में जिंता होना लाजमी है कि क्या राजे में लगातार आ रही हलके जटके एक बड़े भूकम को दस्तक दे रहा है और राजे में आखिर नए भूकम के इंद्र क्यों बन रहे हैं। ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब जानने के लिए समवादाता आधर शर्मा ने वाडिया इंस्टिटूट ऑफ हिमालियन जियोलोजी के पूज भूव वैग्यानिक डॉक्टर अजे पॉल से बात चितके। जानकारी होनी चाहिए कि वुकम आते क्यों हैं। इसका मुख्य कारण यह है कि जो हमारी प्रित्वी की जो सतह है यह कई प्लेट से मिल करके बनी हैं। लगबग आठ प्लेट सें जो कि ज्यादा प्रॉमिनेंट हैं। जैसे कि हम अगर भारत भुबा की बात करें तो भारत जो है वो इंजेन प्लेट और यॉरेशन प्लेट के टकराने से हमाले की उत्पत्ती हुए। हम यह जो इंजेन प्लेट है यह बहुत कई मिलिन साल पहले दिरी दिरे मुव करती हुई। Eurasian Plate की तरब खिसक रही थी और यह पर एक टक्राव की स्थिधी आई तो टक्राने की वज़े से हमाले की उत्पत्ती हुई लेकिन आज की स्थिथी क्या है आज यह स्थिथी है कि जो Indian Plate है वो Eurasian Plate के अगर इसको मैं Indian Plate मानूर यह Eurasian Plate है तो इंडियन प्लेट जो है वो यूरिशन प्लेट के नीचे दीरे-दीरे की सख रहे हैं दीरे-दीरे का मतलब जैसे कि 4-5 सेंडिमीटर पर यर सुनने को ऐसा लगेगा कि ये बहुत ही कम संक्या है लेकिन यदि आप देखें कश्मीर से लेकर अरोनाचल तक नीचे तो वो लगबग ये 2,800 किलोमेटर की जो है और ऐसा नहीं कि ये यहीं तक सिमेत है वहाँ पर इंडोनेशा ये अफ़गानिस्तान तो अब ये जो मूमेंट है ये जो प्लेट का एक दूसरे के सापे खिसकना है जैसे यहाँ पर इंडियन प्लेट का यूरेशन प्लेट के नीचे खिसकना ये एनरजी एकुमुलेशन का कारण होता है कि एनरजी सतह के नीचे एकुमुलेट होती है और ये जो एकुमुलेटेड एनरजी है जब सतह से नीचे चक्ताने जो है रॉक्स जो है वो इस energy को इस उर्जा को अपने में संजोय नहीं रख पाती है तो एक वो स्थिती आती है कि वो तूड़ जाती है इसी को हम भुकम बोलते हैं तीन magnitude का, चार magnitude का या दो magnitude का ये भुकम आते रहते हैं और हम उसको locate करते हैं कि सतह के नीचे जो branch है, जो faults है, जो thrust है उनमें कहां-कहां पे ये छोड़-छोड़े भुकम पा रहे हैं, किस magnitude क्या रहे हैं, उनकी concentration क्या है, तो इस तरह का हम अध्यान करते हैं। कुछी दिन पूर्व एक धरादून के निकटी या रिजिगेश के निकटी एक तीन magnitude का अर्थक्विक आया था। अब इस छोटे magnitude का अर्थक्विक की वज़े से जानमाल का नुकसान नहीं हुआ, लेकिन ये एक बहुत बड़ा indication है और ये एक आपको एक तरह से याद कराने क क्या है वो पब्लिक हो या प्रशासन हो या कोई भी हो उसको ये समझाने के लिए एक बड़ा अच्छा एक वो है कि आप सजग रहें, तयार रहें, कि यहां पर एक बड़े भुकम की संभावला हमेशा बनी रहती, कभी भी आ सकता, अब ये देहरादून के नस्देख, ये एक natural process है, जिस तरीके से मैंने कहा था कि plates की movement एक natural process है, कोई रोक नहीं सकता, इसी तरह से ये जो ओर्जा एकत्रित हो रही है, इसका निकलना भी एक natural process है, इसको रोका नहीं जा सकता, और इस बात को मैं repeat कर रहा हूं, कि ये जो छोड़ा साई भी भुकम पाया था, ये आप को एक reminder जिसे हम कहते हैं, कि आपको ये बताने के लिए कि आप तयार हैंगे नहीं हैं,